तुरंत भोजन का चलन भी बड़ी शेरों में खूब बढ़ गया है इस फास्ट पूड में बर्गर, नूडल्स जेसी कई चीजे शामिल हैं एक जमाने में कुछी लोग तक सिमित चाइनीज फूर नूडल्स और अब संभवत किसी के लिए भी अचनबी नहीं रहे टू मिनिट्स नूडल्स के पेकेट बंद रूप से जो कम से कम बच्चे बूरे सभी परिचित हो चुके हैं इसी तरह नमकीन के कई स्थानी प्रकार अभी तक भले ही मोजुद हो लेकि आलू चिप्स के कई विग्या पित्रूप तेजी से घर घर में अपनी ही जग बनाते जा रहे हैं गुजराती धोपला गाठिया भी अबधीश के कई हिसों में स्वाद लेकर खाय जाते हैं बंगाली मिठाईयों की केवल रस भरी चर्चाई नहीं होती वे कई शेरों में पहले की तुलना में अधिक उपलब्द हैं यानि इस्थानी वेंजनों के ही साथ ही अन्य प्रदेशों के वेंजन पक्वान भी प्राय हर शेत्र में मिलते हैं और मध्यवर्गी जीवन में बोजन विवित्ता अपनी जगब बना चुकी हैं कुछ चीजे और भी हुई हैं मसलन अंग्रेजी राज्य तक जो ब्रेड केवल सहाबी ठिकानों तक सीमित थी अब कस्वों तक पहुँच चुकी हैं और नाश्ते के रूप में लाखों करोणों भारती घरों में सेकी तली जा रही है खान पान की इस बदलती हुई संस्क्रती जे सबसे अधिक प्रभावित नई पीड़ी हुई है जो पहले के ही इस्थानी विंजनों के बारे में बहुत कम जानती है पर कई नए विंजनों के बारे में बहुत कुछ चानती हैं मुंबई के ही पावभाजी और दिल्ली के ही जोले कुल्चों की दुनिया पहले की तुलना में बड़ी जरूरत है अब अन्य इस्थानिय वेंजोने की दुनिया में छोटी हुई जानकर ये भी बताते हैं कि मतुरा के पेडों और आग्रे के पेठे नमकीन में अब वह बात कहां रही यानि जो चीजें बची हुई हैं उनकी गुणवक्ता में फर्क पड़ा है फिर मोसम और रितूओं के ही अनुसार फलों खाद्यानों में जो व्यंजन पक्वान बना करते हैं उन्हें बनाने की फुरसत भी अब कितने लोगों को रह गई है अब गिरहनियों या कामकाजी महिलाओं के लिए खर्बूजे के भीज सुखाना चीलना और फिर उनसे व्यंजन तयार करना सचमुच धू साथ दे है यानि हम पाते हैं कि एक ओर तो इस्थानी व्यंजनों में कमी आ गई तो दूसरी और वे भी तेशी विंजन अपनाने जाने ल रहे हैं बच्चों इस पात को पढ़िये ध्यान से और नीचे कुछ प्रशन दिये हुएं उन प्रशनों का भ्यास कीजिए सुन्दर सुन्दर लेख लिखिये और उन प्रशनों के उत्तर नोट बुक में करने का प्रैतन कीजिए